हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे PCR डेटा बैंक निफ्टी का PCR डेटा निफ्टी का PCR डेटा कैसे इंट्रेडे में आप इफेक्टिवली यूज कर पाएं और उसको किस तरीके से पढ़ना चाहिएं सही तरीके से और उसे प्राइस सक्षिन के साथ में कंबाइन करके आप बैटर वे में टेट कर पाता हैं काफी समय से डिमांड थी आप लोगों कोई आप ऐसा सॉफ्ट्वेर ऐसा टूल बताएं ज आप अच्छा सॉफ्ट्वेर है यह भी मुझे अच्छा लगा और इस टूल को कैसे यूज करना है इंटर डे में समझते हैं अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब करना चाहिए कर सकते हैं ठीक है ताकि और प्रेस दबैल आइकन ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकिशन्स आपको मिलते रहें जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो यहां पर यहां पर जो डेटा लगावा है वो लगावा है आपका आप्शन कुछ आप्शन का डेटा आ रहा है इंटर डे निफ्टी मैं मार्क करके यह PCR मैंशन है आप यहां पर देखो यह home page है और तो आप देखरो यह front पर ही सब कुछ signals आ रहे हैं यहां पर निफ्टी का सिगनल आ रहा है इंटरे में क्या हो रहा है यहां पर बैंक निफ्टी का सिगनल मिल जाएगा आपको बैंक निफ्टी में क्या हो रहा है 15 पे 5 मिन पर आप इसे जूम करके देखना चाहूं वो भी आप देख सकते हैं तो कैसे करना एक्जेक्टली आपको यहां पर आना है आपको निफ्टी का देखना है 15 मिट का देखना है 15 मिट पर करूँगा 5 बन यहां पर मैं शो मोड पर क्लिक कर देता हूं ठीक है तो यह derivative data आजाएगा derivative data क्या होता है derivative data में हम option chain intraday data intraday option chain का data study क्रते है तो जो put का ओएक है उसको divide करसे ही कि आप call के है उसे तो PCR data आ जाएगा आपको साभडें तो यहां पर कितना आ रहा है PCR data देखते हैं और नीचे आप के देखो यहां पर इंटरेट डेटा है, यह मॉर्णिंग से स्टार्ट हो जाता है, आप देखो जैसे मॉर्णिंग में मैं फ्राइडे का डेटा बता हूँ, 9.30 पे बनना स्टार्ट हुआ, यहाँ पे वैल्यूज पॉल की और पूट की आ रही हो, उसका डिफरेंस आ रहा है, कितना ओपन इंट स्टार्ट है, तो माना जाता है मार्केट बुलिश है थोड़ी सी, और वन से कम है तो बियरिश माना जाता है, कॉल, पूट, इसका पीसी आर, कितने बचे कितना पीसी आर, बंदोते टाइम, बाइ सिगनल, ऑप्शन सिगनल ने क्या दिया, बाइ दिया, बाइ बताया, और वीवेब, जो टेकनिकल एनलेसिस में यूज होता है, वो भी बाइ बता लाए, तो यहाँ पे आपको दो सिगनल तो ऐसे ही मिल गए, बाइ गे, मार्केट में, जिनमें बाइ बन रहा है, ऑप्शन डेटा भी बाइ बता रहा है आपको और वीवेब भी बता रहा है, फिर आ आइडिया का अगर डेटा देखें, फ्राइडे में इतना ओपंटर्स बिल्डप था, कॉल का, फूट का इतना था, और डिफ्रेंस इतना था, और पीसिया डेटा वन से कम है, जो की एक निगटिव साइन है, इसलिए इसने सेल सिगनल रहा है, और वीवेब भी सेल दे रहा तो आपको क्या देखना है, आपको तो प्राइस सेक्शन यूज़ करना है, जो प्राइस सेक्शन आपको बताया गया है, उसके साथ ये डेटा करना है, अगर प्राइस सेक्शन भी आपको बाय बता रहा है, यहां पर आ रहा है, सेल, तो चीज़े पॉन्टेडिक्ट कर रह हैं च Cabell पर बताओं अगर तो मैं 5 मैं इसकर नहीं पर तो मैं यहां से size 5 मिनट्स के में चार्ट कर दो ने वहां पर जाकर इसने चेंज किए इसने जो दोनूं। जबह अगर आप ध्यान से के यहां पर यहां पर कभी बाय आ रहा था किया यहां कभी सेल आ रहा था यह अब दोनों जगे बाय कहा आया इसे खेuh और दोनों जचब आया आपको अससक्सन्टरों इस सक्ष्चन चार्ट्ट ऐसा नहीं है के वालं आप्शन देख लिए यहां यहां पर भी sell है, यहां भी sell है, sell कर देता हो, आप जो अपनी study कर रहे हो, वो आप study करें, market में, जो भी technical आपको आता है, price section आता है, ठीक है, जो price section strategies आपको deliver की गई है, उसके basis पर आप कर सकते हो, उसके साथ combine करो, तो यहां पर buy आया है, तो यहां पर आप entry ले सकते हैं, PCR की value भी आप 1.09 थी, अब यहां पर एक थोड़ा सा data यहां पर आप देख सकते हैं, यह value कितनी है, यह value है आपकी 12,29,000, 12,29,000 माइनस में है, और आप देखो अचानक से 5 मिनट बाद, 5 मिनट बाद value प्लस में आ गई, जो माइनस 12 लाग थी, वो प्लस की 11 लाग बन गई, यह तो बहुत बड़ा difference है, अगर आप देखो तो अचानक अपने आपने, एक difference यहां पर भी आया है, इस जगे देखो, यह भी difference बहुत बड़ा है, अगर PCR data वैसे अगर आप ध्यान से देखें, यह लगातार बढ़ता जा रहा है, PCR, 0.73, 7172, 77 हो गया, 7991, तो यह बता रहा है, overall trend market का जो है, bullish हो रहा है, उपर की तरफ जा रहा है, और वी वैप तो आपको बाय बताई रहा है, बट, confirmation तभी मिलती है, जब PCR की value, 1 से ऊपर चली जा है, तो price section भी आपको बाय बता रहा है, PCR बाय बता रहा है, आपको signal यहां से मिल गया, then you can trade, तो यहां पर हम अपनी entry बना के चल सकते हैं, अगर आपको price section भाय बता रहा है, तो आगे देखते हैं एक बार, तो आप देखो, लगातार market ऊपर चलता चला गया, buy, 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 buy ही बना रहा market, पूरे दिन buy बना रहा है, और 6.46 तक चली गई PCR की value, यह nifty का है, मैंने bank nifty का भी ऐसा ही होता है, bank nifty का भी मैं भी अभी दिखा देता हूँ आपको, तो जिने अच्छा लग रहा है, एक बार वीडियो को like कर दीजिए, अगर समझ में आ रहा है आपको चीजे, और जो लोग लेना चाहते हैं, वो मैंने link mention कर दिया है, auto tender का उस link के थरू ले सकते हैं, अब ध्यान से देखो, यहां पर कितना difference आ रहा है, 11,00, 14,00, 12,00, 51,00, 70,00, 86,00, 97,00, 99,00, लेखो कितनी तेजी से बढ़ रहा है, जो 11 था, एक करोड तक चला गया 1CR तक चला गया data, 1CR 31,00, यहां पर आ रहा है, तो लगता market bullish होती जा रही है, इस data का इस तरीके से आप use कर सकते हैं, PCR values का, और यह जो data आता है, यह जो data है, change in open interest का data है, यह open interest का data नहीं है, change in OI का data है, और वो भी सारी strike prices का नहीं होता, जो ATM के आस पास की कुछ strike prices हैं, उनका data होता है, change in open interest, जो कि intraday के लिए काफी ज्यादा helpful माना जाता है, ऐसे ही आप bank nifty का देख सकते हैं, bank nifty का अगर देखें यहां पे, तो bank nifty में नीचे आ जाते, bank nifty में भी कुछ इसी तरह का, bank nifty morning से ही positive दिखाई दे रहा था, तो वो positive ही चला, बीच में एक बार वीवैप ने के वल sell signal दिया, बाकी overall ठीक रहा, तो 930 पे ही हमें signal मिल गया था, buy का, PCR की value 1.17 थी, तो overall हमें option data हमें, option data हमें buy बता रहा था, निकल आपको जो बता रहा है, आपका क्या view है market पे, उसके साथ आप combine करके करेंगे, तो आप अच्छा market में पैसा बना पाएंगे, तो यहां पे कोई sell नहीं आया, यहां पे भी कोई sell नहीं आया, ठीक है, तो यहीं पे आप बना सकते थे, या फिर यहां कहीं पे, अगर आपको price section method buy बता, तो लगतार market में, 1.2529, 1.35, 1.60 बढ़ता चला गया, 2.7, कहीं भी sell का signal bank nifty में में नहीं दिखाए दिया, overall positive बंद रहा, और यह केवल intraday के लिए helpful है, यह PCR data में पहली बता रहा हूं, कभी सोचों कि next day market gap up होगा, यह और उपर जाएगा, ठीक है, अभी Monday को कल को क्या होगा, वो market के sentiment, overall market में क्या position बना रखके गए है, option buyer, option sellers, उस पे depend करेगा, ठीक है, केवल इस data पे depend नहीं करेगा, यह तो 3.30 का data है उस time पे क्या हो रहागा, telegram link आप join कर लिए, time to time में यह data भी telegram पे update करता रहता हूं, तो वहां से भी आप देख सकते हैं, I hope चीजे समझ में आ रही होंगी, इसी software की कुछ और वीडियो में लेके आऊंगा आपके लिए, ठीक है, ताकि आप better way में समझ सको, thank you so much for watching this video.